हेलो बच्चों, welcome to my channel Avinash Maths Academy. तो इस वीडियो में हम देखेंगे class 12th chemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहले बच्चों मैं आपको बताना चाहूँगा कि कुछ दिनों पहले, दो तीन दिन पहले मैं थोड़ा तबीयत ख़राब थी, इसलिए मैं वीडियो नहीं डाल पाया, सॉरी फॉर दिस। तो मैं आपको अब बताना चाहूँगा। और एक बात और बच्चे, जो बार बार व्हाट्सएप पे आप फालतू मैसेज मत कीजिए प्लीज़, है ना। तो इतना भी टाइम नहीं रहता है कि आपके सभी बच्चों के मैं सभी रिप्लाई दे सकूँ, ठीक है। जिनको भी कोर्स लेना है, उनको जो भी जानकारी लेनी है वो आप नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में दी गई है, वहाँ पर आप जाकर ले सकते हैं, ठीक है ना। क्या मिलेगा, सब कुछ मिल-, मिलेगा, कैसे मिलेगा सर, क्यों मिलेगा, क्या मिलेगा, मतलब ऐसे आप बहुत ही ज़्यादा फालतू क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है ना। तो अगर आप रिप्लाई नहीं मिल रहा है आपको तो कुछ देरों बाद मिल जाएगा आपको, लेकिन रिप्लाई ज़रूर मिलेगा, ठीक है ना बच्चों। तो थोड़ा सा, अ, कॉम्प्रोमाइज़ कीजिए बच्चों। <clears throat> चलिए अब अपने बढ़ते हैं मेन बात पर। तो बच्चों सब-, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, वीडियो आने वाली जल्दी जल्दी, जो कि आपके बहुत काम आने वाली है, ठीक है। तो बच्चों मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, 10th और 12th, ठीक है, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम का आपको जो भी स्टडी मटेरियल परचेज करना है तो आपको सिर्फ 100 रुपीज़ क्या करना है, आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। Q R code, U P I D नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में दी गई है, वहाँ पर आप जाकर पे कर सकते हैं और मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। ओके, चलिए तो बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। क्या क्या करना है इसमें, ऑल सब्जेक्ट की बच्चों मिलेगी, ठीक है ना, ऑल सब्जेक्ट की, जिसमें मैथ स्पेशली मैथ रहेगा बच्चों, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ, स्पेशली मैथ रहेगा, बाकी सबके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। चलिए तो केमिस्ट्री में आपको देख सकते हैं जैसा कि कितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं, 16 क्वेश्चन, ठीक है, सबको पता है कितने क्वेश्चन आने वाले हैं। सॉरी 16 नहीं, गलती होगी बच्चों, अ, 28 क्वेश्चन आएंगे ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। ओके बच्चों, कितने आएंगे, 28। चलिए तो एक एक करके देखते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। अब एक बात और सुन लीजिए बच्चों, मैं जो आपको जो दे रहा हूँ ऑब्जेक्टिव, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है ना, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे इसमें बहुत सारे पॉसिबल हो सकते हैं केमिस्ट्री के, पर आप चाहो तो किसी अदर परीक्षा से या बोर्ड से कर सकते हैं या किसी और से भी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। बाकी सब इंपॉर्टेंट ही हैं, लेकिन मैं आपको जो दे रहा हूँ वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप कंपलसरी करना है। बाकी आप एक्स्ट्रा किसी से भी तैयारी कर सकते हो। ओके बच्चों, चलिए तो बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बढ़ काम करते हैं इस पर मैच, उस पर एमसीक्यू पर। तो एमसीक्यू में क्या है, ये आपको क्वेश्चन दी गई है, which gives law of solubility of glass in liquid. तो ऐसे आपको ये ऑब्जेक्टिव दी गए हैं, ये दिख रहे हैं आपको जैसे कि, है ना। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो या फिर आप इसको मेरे साथ सॉल्व करते जाओ। और नीचे इसके क्या दी गए हैं, आंसर्स दी गए हैं। आंसर नंबर वन का सी, सेकंड का बी, थर्ड का ए। जैसे सिक्स सेवन कौन सा, ये वाला important carbohydrate of plant cell is cellulose. Okay ना बच्चों, चलिए तो ऐसे ही आपको दी गई। मैं आपको स्लाइड करता चाहूँगा, आप इनके स्क्रीनशॉट चाहो तो ले सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इन तीनों का ले लीजिए आप अच्छे से, ठीक है। फिर इसके बाद इनका ले लीजिए, इन तीनों का नंबर सिक्स तक, ये है आपका सेवन, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और दी गई हैं और एमसीक्यू दी गई हैं, ये आपके तीन दी गए हैं। ये आपको पूछा सेमी पेरिमेल मेम्ब्रेन क्या होता है, यूनिट ऑफ रेट रिएक्शन क्या होती है, unit of velocity constant of first order, ठीक है, रिएक्शन। ये आपकी मोस्ट इंपोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। इसके बाद ये दी गए नंबर चार पाँच छः, स्क्रीनशॉट लेते जाइए आप, और ये नंबर सात और इसका ये आंसर, ठीक है, ये आप नोट करते जाइए। नेक्स्ट एमसीक्यू आते हैं, ये वाले आपके, ठीक है, तीन का ले लीजिए आप पहले स्क्रीनशॉट, फिर इन तीन का ले लीजिए स्क्रीनशॉट, फिर नंबर सात और ये इसके नीचे आंसर्स दी गए, ये सी नीचे आंसर दी गए हैं। अगर आपको कोई आंसर गलत लग रहा हो तो आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि कौन सा आंसर है, ठीक है। तो देखो, अगर आपको सेट कैसे आने वाले हैं एग्जाम में, ए बी सी डी में क्या आने वाला है, वो वीडियो डाल चुका हूँ, वो आप जाकर दे सकते हैं चैनल पर, ठीक है। टेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाले जा चुके हैं, आप जाकर चाहो तो चेक कर सकते हो। इसके बाद solution having some osmotic pressure are called, ठीक है, तो ये क्वेश्चन दी गई, इनको आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इन तीन का, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट इज फोर फाइव सिक्स, इनका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये इनके आंसर्स दी गए नीचे, इनका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Next is fill in the blanks आते हैं, इनका आप मैं आपको एक एक बार में दिलवा देता हूँ स्क्रीनशॉट, बस आप देख लीजिए, इसको ले लीजिए, ठीक है। एक बार में पूरे फिल इन द ब्लैंक्स का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद अगला फिल इन द ब्लैंक्स ये आ गया, इसका भी आप एक साथ में स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट इसका स्क्रीनशॉट आप इकट्ठा ले लीजिए। फिर ये दिए गए हैं आपको चार, ये दिए गए हैं और ये बाकी का स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, मैं जूम कर देता हूँ आपको लिए। ओके, नेक्स्ट इज मैचिंग्स, तो मैचिंग्स का ये आंसर दिए गए हैं, इनको आप कर लीजिए। ओके, इसके बाद नेक्स्ट मैचिंग आती है आपकी ये, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
नेक्स्ट ये स्क्रीनशॉट लीजिए, इसके आंसर दिए गए देखो मतलब वन का जी, तो वन जो है ना स्पेसिफिक कंडक्टेंस, तो इसका कौन सा होगा, ये यूनिट होगी। इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी, तो इसका आंसर क्या सा होगा बच्चों, एफ होगा। रेडियो एक्टिव थर्ड का कौन सा आंसर, ई, कौन सा होता है, एक्टिनाइड होता है। ई डी टी ए, इसको आप ऐसे, ठीक है। तो ये सब ऐसे आंसर दी गए हैं आपको, चाहो तो इनको अच्छे से पढ़ सकते हो। <clears throat> नेक्स्ट मैचिंग ये दी गई है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद वन वर्ड्स आते हैं, इनका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आंसर्स दी गए हैं इसके। नेक्स्ट इज वन वर्ड फिर आते हैं, ये लीजिए स्क्रीनशॉट आप, अब लीजिए आप स्क्रीनशॉट इसका। ओके, तो नेक्स्ट वन वर्ड इज ये दी गए हैं आपको, अब इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, जिससे कि आपको अपनी खुद की Pdf बना सकती हैं। और ये दी गए हैं आपको वन वर्ड, इनका भी आप स्क्रीनशॉट चाहो तो ले सकते हैं। ओके, तो ये आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन खत्म होते हैं बच्चों। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर देना बच्चों, और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।